अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम मिन्हा है और आज हम पढ़ेंगे Computer Programming की बुनियादी बातों को समझना। तो प्यारे बच्चों, क्या आपको पता है कि Computer Programming क्या है? programming में कंप्यूटर को किसी मसले को हल करने के लिए हिदायत का एक सेट दिया जाता है। यानी अगर programming से हम चाहते हैं ना कि कंप्यूटर हमारा कोई मसला हल कर दे, अगर हम चाहते हैं कि कंप्यूटर हमारा कोई काम कर दे, तो हमें कंप्यूटर को क्या देनी होंगी? हिदायत देनी होंगी। जी हाँ, हिदायत क्या होती हैं? हिदायत हुक्म या कमांड कहलाती है। programming ज़बान क्या है? कंप्यूटर सिर्फ programming ज़बान समझ सकता है। प्रोग्रामर्स कंप्यूटर से बात करने के लिए programming ज़बान सीखते हैं। प्यारे बच्चों, जैसे आप उर्दू सीखते हैं, इंग्लिश सीखते हैं, इसी तरह अगर आप चाहते हैं कि आप कंप्यूटर से बात करें तो आपको क्या सीखनी पड़ेगी? programming ज़बान सीखनी पड़ेगी। जी हाँ, तभी आप कंप्यूटर से बात कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, क्या आप कंप्यूटर से बात करने के लिए पुरजोश हैं, एक्साइटेड हैं? फिर आपको programming ज़बान सीखनी होगी। programming की बहुत सी ज़बानें होती हैं, कुछ बड़े लोगों के लिए होती हैं और कुछ आप जैसे छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों के लिए होती हैं। हम कंप्यूटर को हिदायत देने के लिए कौन सी ज़बान इस्तेमाल करते हैं? तो अब मैं आपको बताती हूँ कि programming ज़बानों की दो अहम इकसाम होती हैं। दो किस्म की programming ज़बानें होती हैं, एक होती है विजुअल और एक होती है टेक्सचुअल। जो विजुअल होती है ना, विजुअल programming लैंग्वेज, उसमें आपको कुछ बटन्स नज़र आ रहे होते हैं, कुछ ब्लॉक्स नज़र आ रहे होते हैं, जैसे स्क्रीन पर आपको ऊपर वाली तस्वीर में नज़र आ रहे हैं, नज़र आ रहे हैं ना आपको कुछ बटन्स। इसी तरह जो टेक्सचुअल होती है ना, जो बड़े लोगों की होती है, उसमें कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ आता है, जैसे I N T A M A I N V F P, ये आपको नज़र आ रहे हैं ना, ये क्या है? अल्फ़ाबेट्स, ये टेक्स्ट है। ये क्या है? टेक्स्ट। ज़ीरो भी नज़र आ रहा है, इज इक्वल टू का साइन भी नज़र आ रहा है, ब्रैकेट्स भी नज़र आ रही हैं, ठीक है। तो ये क्या है? टेक्स्ट है। तो ये जो टेक्स्ट वाली होती है ना programming लैंग्वेज, ये बड़े लोगों के लिए होती है, बड़े लोग इसको सीखते हैं। जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं ना, वो जो ऊपर पिक्चर आ रही है ना जिसमें बटन्स बने हुए हैं, वैसी लैंग्वेज सीखते हैं, उसे क्या कहते हैं? विजुअल programming लैंग्वेज। तो हम कौन सी लैंग्वेज सीखेंगे? विजुअल programming लैंग्वेज, छोटे बच्चों वाली programming लैंग्वेज, ठीक है।
programmer कौन है? programmer वो शख्स होता है जो कंप्यूटर प्रोग्राम्स लिखता है। programmer कंप्यूटर को मरहलावार हिदायत देता है, यानी जो programmer होता है ना, वो थोड़ी थोड़ी देर के बाद कंप्यूटर को हिदायत देता रहता है, बताता रहता है कंप्यूटर को कि अब आप ये करो, अब आप ये करो, ओके? अब हम देखते हैं कि एक programmer क्या कर सकता है। तो प्यारे बच्चों, एक programmer जो होता है ना, वो गेम्स बना सकता है, कहानियाँ बना सकता है, कार्टून्स बना सकता है, मुतहर्रिक तस्वीर बना सकता है, एप्लीकेशंस बना सकता है programming करके, और बहुत कुछ बना सकता है। अब मैं आपको बताती हूँ कि 2021 में बच्चों के लिए बेहतरीन programming के टूल्स कौन से हैं। तो वो हैं code dot org, Scratch Junior, Scratch, Blockly, mBlock, Roblox Studio and Minecraft. तो प्यारे बच्चों, क्या आप programming की ज़बानें सीखने के लिए एक्साइटेड हैं? तो उसके लिए मिलते हैं अगले लेक्चर में। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया।